Hello dear students, तो आज हम देखेंगे means to what we call the effective communication. Means effective communication किसे कहा जाना चाहिए और इसके ऊपर हमें एग्जाम में ज़रूर सवाल पूछा जाता है। जैसे कम्युनिकेशन के तौर पर हम देखते हैं कि एक आम तौर पर होने वाला कम्युनिकेशन होता है, एक कम्युनिकेशन वो होता है जिसमें मिसकम्युनिकेशन हो जाती है बातें, मीन्स हम एक दूसरे से ठीक से बात नहीं कर पाते। और तीसरा जो अहम हिस्सा है जिसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत हम हमेशा महसूस करते हैं उसे कहा जाता है the use of effective communication. No, this effectiveness in communication is very important. See, ये इफेक्टिवनेस किस लिए है? Because we think in terms of effectiveness because of this objective कि हमारे बातचीत करने का ऑब्जेक्टिव क्या है। अगर वो ऑब्जेक्टिव बहुत फॉर्मल है, बहुत कमर्शियल है आ, या एजुकेशन से ताल्लुक़ रखने वाला है, किसी भी तरह का ऑब्जेक्टिव हो सकता है। Means it may be very formal like business communication, academic communication, teaching learning या और भी कुछ, काउंसलिंग एंड ऑल। और इसके अलावा एक कम्युनिकेशन होता है that is what we call informal communication, no, जो दोस्तों में, फैमिलीज में, पर्सनल रिश्तों में होता है। तो ये दोनों कम्युनिकेशन का इफेक्टिव होना ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ है। देखिए दोस्तों, मैं बार बार आपसे कह रहा हूँ कि दुनिया में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट अगर कोई बात है जिसने इंसान को सही तरीके से रखा है, बांध कर रखा है, सिस्टम को बांध कर रखा है, फैमिलीज को बांध कर रखा है, तो उसका नाम है कम्युनिकेशन। और इसका इफेक्टिव होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सो, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी वाला जो कम्युनिकेशन है, इस इफेक्टिव कम्युनिकेशन में क्या चीज़ें होनी चाहिए, ये हमें लग सकता है कि नेट क्या नेट सेट में हमें ऐसे सवाल पूछे जाएंगे, तो हाँ ज़रूर पूछे जाएंगे, क्योंकि नेट सेट पास होने के बाद आप करने क्या वाले हो, you are going to be a teacher, a professor, and a professor has to communicate with the students all the time, all the same. और वो जब कम्युनिकेट कर रहा है, अपनी बात पहुंचाने की कोशिश कर रहा है, तो बहुत ज़रूरी हो जाता है कि उसका कम्युनिकेशन प्रभावी हो, you know, impressive हो, इफेक्टिव हो। वो ऐसा हो कि बच्चे उनकी बात सुने, क्योंकि मीन्स मेरे अपनी ऐसी राय है कि अब किसी की बात सुनने के मूड में कोई भी नहीं है। Nobody is in a mood to listen to others. Even people sit in the meetings, Students sit in the lectures, lecture halls, then uh, uh, in the families. If one goes on speaking, no, the other members are not uh, means ready to listen to them. हमें लिसन में भी क्या होता है, जैसे ये एक लेक्चर है, इस लेक्चर की अगर मैं लेंथ बढ़ा देता हूँ पंद्रह मिनट से बीस मिनट, आधा घंटा, एक घंटा, डेढ़ घंटा कर देता हूँ, तो आप इसको नहीं सुनेंगे, जबकि ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। No, it's quite an academic one, बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे एजुकेशन के लिए भी। तो आप देखिए वीडियोस को लेकर भी ऐसी बात होती है कि वो टाइप के वीडियो छोटे से, नो स्मॉल वीडियोस, क्या ट्रेंड है, एक मिनट की रील बना लो, एक मिनट का shorts बना लो, या दो तीन मिनट का वीडियो बना लो और उसको पोस्ट कर दो, तो लोगों तक बात पहुंचे। मीन्स सक्सिंट, इसे सक्सिंट कहा जाता है, मीन्स बहुत छोटा, instead of giving the details, because हम किसी की बात सुनने के मूड में नहीं हैं। और मेरी अपनी लेकिन ऐसी राय है, as a student, as a teacher, as a friend, as a child of my mother and father, as a means किसी भी रिश्ते में अगर मैं हूँ तो मुझे सबसे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए लिसनिंग के ऊपर। No, I must listen to others, यह आदत हमें डालनी चाहिए। तो आप भी जब टीचर बन जाओगे तो आप fifty minutes, one hour, two hours, hours together, you will be communicating with your students. Communicating बोले तो आपके दिमाग में कोई मैसेज है, कोई बात है, कोई थॉट है, कोई आइडिया है, उसको आपको पहुंचाना है। अगर आप सही तरीके से इफेक्टिवली पहुंचाते हो तो आपका टीचिंग एक बेहतर टीचिंग हो सकता है। और इसीलिए हम इसको टीचिंग लर्निंग में भी देखेंगे ज़रूर, टीचिंग एटीट्यूड एंड एप्टीट्यूड में देखने वाले हैं। लेकिन इफेक्टिव कम्युनिकेशन होने के लिए ज़रूरी है the principle of clarity. The communication should be in simple, clear and commonly used languages. देखो तीन बातें इसमें, no, there are three things. So what are the three things? One is it should be simple, it should be clear, and it should be used in the language commonly known to the listener and the speaker. तो simple, why simple? No, लोग बहुत मीन्स डिफिकल्ट वाली बातें करते हैं। No, most of the times it is not very important to deal with the difficult talk. No, most of means most of the times what I find that uh, those who uh, speak English or deliver lecture in English, they believe that I should use some very uh, pompous words, you know, verbose, uh, difficult words, so that uh, my talk will be very impressive. और इसके लिए शशि थरूर जाने जाते हैं। No, Shashi Tharoor, one of the figures in English literature and Indian politics as well.
Shashi Tharoor को जाना जाता है कि वो बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट वर्ड्स का इस्तेमाल करते हैं अपने आर्टिकल्स को लिखते वक्त या बात करते वक्त, लेकिन इस बात को मैं क्वालिटी नहीं मानता। ओके, आपको if you know English well और एनी लैंग्वेज वेल, तो उसको बहुत ही सिंपल तरीके से आपको पहुंचाते आना चाहिए। दूसरी बात होती है clear, means you must be very clear most of the times. You know, हमारा जो टॉक है वो बहुत ही ज़्यादा unclear, we are not clear to what we talk, what we talk about, what message I want to produce, what message I want to convey to the people. तो I am not clear, जब मीन्स सेंडर स्पीकर ही क्लियर नहीं है तो मैसेज इफेक्टिवली नहीं जा पाएगा and effective communication can not be taken place as such. तो अगर हम चाहते हैं कि इफेक्टिव कम्युनिकेशन हो तो हमारी ये तीन बातें बहुत ज़रूरी है, you know, simple, clear and to have the use of commonly known language to the speaker and the listener as such. Let us move, आगे बढ़ते हैं। Principle of adequacy, you know, the information should be in proportion. इसको मैक्सिमम ऑफ क्वांटिटी भी कहा जाता है। नो मीन्स अगर आप इंग्लिश के विद्यार्थी हो तो maximum of quantity means exact proportion में आपको बात करते आनी चाहिए। It should not be too little, it should not be too long, no, it should be in proportion. एक खास प्रोपोर्शन में, एक खास आ, हिस्से में उसको बताते आना चाहिए। The excess of information may create ambiguities और the deficiency may cause pitfalls in communication. Means excess अगर हो जाता है तो उससे एम्बिग्विटी बढ़ जाएगी, क्या कहना चाह रहा है कोई समझ ही नहीं पाएगा। कविताओं में भी ये होता है, मैं बताऊंगा कैसे। और अगर उसमें कुछ बहुत छोटा हो जाता है मैसेज तो this deficiency may cause the pitfalls in communication, समझ नहीं पाएगा क्या कहना चाह रहे थे, इतना ही कह दिया उन्होंने। A very small thing he has talked. तो the message should be very precise, it should be in proportion, it should or it must, means one must use the maximum of quantity. जितना जरूरी है उतना ही बताइए। ओके, जैसे मैं कर रहा हूँ अभी, इतना ज़रूरी है आपके एग्जाम के लिए तो मैं इतना ही बताऊंगा, I will not stretch it. इसके ऊपर मैं बहुत देर तक बात कर सकता हूँ लेकिन अभी इसकी ज़रूरत नहीं है बिल्कुल। So let us move a little further. The principle of timeliness, the transmission of message in time is an essential aspect of effective communication.
In it speed factor matters much. Speedily delivered message makes communication convenient. अब टाइमलीनेस नो, इसको हम थोड़ा मोबाइल के हिसाब से देखेंगे टाइमलीनेस को। नो, अगर आपको मैंने रात को कोई मेरे मेरे पास मैसेज अगर देना है आपको और उसका स्पीड ठीक नहीं है और मैसेज या कोई वीडियो मैसेज है फॉर एग्जांपल, वो पहुंचते पहुंचते अगर देर हो जाती है तो मेरा काम आठ बजे का है, आपको मैसेज अगर डिलीवर नौ बजे हो रहा है तो कोई मतलब नहीं आता है। No, there is no point in getting the message then and no communication can be taken place as such because of the delay in communication. No, इसलिए वो उसका timeliness is but a matter of fact. बहुत बार टाइमलीनेस को ना समझने की वजह से बहुत सारी मिसअंडरस्टैंडिंग्स हुई है। english literature में इसके बहुत सारे एग्जाम्पल्स हमें देखने मिलते हैं। Principle of participation, the principle emphasizes the active participation of both the parties in communication. My goodness means मैं तो इसको झेलते रहता हूँ भाई, बहुत सारे टीचर्स भी इसको झेलते रहते हैं। वो क्लासरूम में बात करते हैं और बाकी के बच्चे बिल्कुल सुस्त पड़े रहते हैं। ऐसा जो क्लासरूम कम्युनिकेशन है वो बिल्कुल भी सही नहीं होता है। Not only the classroom communication, बहुत बार जो डाउनवर्ड कम्युनिकेशन आता है उसमें भी हमको ये देखने मिलता है कि जो हायर अथॉरिटी जब बात करती है तो जो उनके सबॉर्डिनेट्स है वो बिल्कुल ढिम बैठे रहते हैं, वो बिल्कुल बात नहीं करते। खास करके पर्सनल पर्सनल रिश्तों में भी इसका मीन्स हमें अनुभव आता है। पर्सनल रिश्तों में अगर कोई दो लोग हैं नो, और इन दोनों में से अगर कोई एक बात कर रहा है और दूसरा उसको रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा है, पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है दूसरा, तो झगड़ा होना शुरू हो जाता है। बोलता है कि say something from this side और from this side, say something, because of not having that responsiveness. ये रिस्पॉन्सिवनेस ना होने की वजह से बहुत सारी परेशानियां हमें पर्सनल रिश्तों में भी झेलनी पड़ती है। और ख़ास करके एजुकेशन में जब हम इस बात का जिक्र करते हैं तो education is actually a symbiotic process, no symbiotic process है वो। Education is a symbiotic process. और जब एजुकेशन is symbiotic process है तो हम देखते हैं कि ये दो तरफा होनी चाहिए, दो तरफा होनी चाहिए। इसीलिए बहुत बार ऐसा कहा जाता है कि जब टीचर आ, कुछ बात बताए, कोई टॉपिक समझाए, तो उसके बाद दस या पंद्रह मिनट डिस्कशन के लिए रख देने चाहिए या क्वेश्चन एंड आंसर्स के लिए रख देने चाहिए, ताकि बच्चों का पार्टिसिपेंट पार्टिसिपेशन उस क्लासरूम में उस टॉपिक के ऊपर हो सके और effective communication, effective education, effective learning, effective teaching should be taken place.
वहाँ पर होनी चाहिए। तो ये बहुत ही ज़रूरी चीज़ हो जाती हो जाती है टू have the effect. जैसे मैं भी आपसे कम्युनिकेट कर रहा हूँ, ओके, तो ये वीडियो शायद आपको कुछ देर के बाद मिलेगी, तो आपको कमेंट बॉक्स में लिखना चाहिए something you must write, not only कि आपने पैसिवली वीडियो को सुन लिया और बंद कर दिया अपना mobile. You must say something there in the comment box, either in the uh, verbal form or in the non-verbal form, or you also, you can also call me if you know me personally, you can also call me and say ki no, this is what a kind of a participation, whatever, you know, I will emphasize on this aspect of participation कि किसी भी तरह का कम्युनिकेशन हो जिसमें दो लोग हिस्सा ले रहे हैं, हमने पहले भी देख चुके हैं, तो बहुत ज़रूरी हो जाता है कि दोनों लोग उसमें पार्टिसिपेट करें। कोई अगर एक बात कर रहा है तो ये वन वे कम्युनिकेशन होता है, and one way communication can never be called a an effective communication as such. So my personal emphasize emphasis as a teacher uh, will be on this aspect of this effective uh, active participation. आगे बढ़ते हैं, then we shall see party principle of attention. Ah my God, मैंने पहले ही कहा था कि हमारा अटेंशन बहुत ज़्यादा चंचल हो गया है, हम ध्यान नहीं दे पाते। There should be a very proper attention to what is being said, what I am listening. You know, नाटक करना, और मैं मैं बहुत बार देखता हूँ कि बच्चे क्लासरूम में पचास है फॉर एग्जांपल, पचास के पचास बच्चे टीचर की तरफ देख रहे हैं, लेकिन उनमें से ज़्यादातर बच्चे सुनने का सिर्फ नाटक करते हैं। The drama of listening, no no that is a drama. सुनने का ड्रामा होता है ना, वो सिर्फ एक ड्रामा होता है। पांच बच्चे लेकिन जो ध्यान से सुनते हैं, सालों साल जो सुन रहे हैं, right from their first class to their post graduation and even after that, बहुत ज़्यादा फर्क पड़ जाता है। जो लोग अच्छा सुनते हैं, अटेंशन देते हैं, वो ज़्यादा अच्छा कम्युनिकेशन मीन्स इफेक्टिव बनाते हैं। No, they they make communication process and effective one. और जब कोई सुनने वाला ध्यान से सुनने वाला होता है, तो अगर बात अगर एक तरफा भी चल रही है, किसी की तरफ से जा रही है, फिर भी बोलने वाले को मज़ा आता है, बात करने में अच्छा लगता है। लेकिन अगर मैं बात कर रहा हूँ और सामने वाले की सामने वाले की नींद आ रही है, बोर हो रहा है, वो यॉर्निंग कर रहा है, नो, या फिर वो अकड़न आ गई है, शरीर में जकड़न आ गई है, फिर वो बहुत परेशान हो गया है, उसके चेहरे पर बहुत ही अजीब तरीके के भाव हैं, अगर ऐसा सब कुछ होता है तो बोलने वाला भी बात नहीं कर पाएगा। ये बहुत ही सिंपल चीज़ है और ये ज़रूरी नहीं कि क्लासरूम में ही हो, मीटिंग में ही हो, फॉर्मल कहीं पर कहीं पर ही हो, ये कहीं पर भी हो सकती है, even at means at any place this can happen that people should listen, no objective listening skill. इसमें और एक बात जुड़ गई है, the other thing is objective listening skill. No objective listening skill ये आजकल हमें नहीं देखने मिलता है। You know हम बड़े सब्जेक्टिवली जो हमें सुनना है या जो हम सुनना चाहते हैं वो बात अगर कोई बोल रहा है तभी हम सुनते हैं। So this is a very subjective listening, no it's a very subjective listening कि मैं चाहता हूँ कि कोई ऐसा बोले, और जब वो बोलना शुरू, बाबा लोग जो होते हैं you know, या फिर कोई आ, आ, गलत दोस्त होते हैं, मैं इनको गलत दोस्त कहता हूँ, या जो स्ट्रेंजर्स होते हैं, जब आप उनको अपनी बात बताते हो तो आपकी हाँ में हाँ मिलाते हैं या फिर वैसी ही बात करते हैं तो आपको अच्छा लगता है। लेकिन जो आपकी बात को काटता है और आप उसकी बात सुनते चले जाते हो, चाहे फिर वो इंस्ट्रक्शन हो, आपको डा आपको डांटना हो या आपको कुछ बातें बताना हो, और अगर आपको बुरा लग जाता है, इसका मतलब आपका लिसनिंग क्या है, सब्जेक्टिव है, ऑब्जेक्टिव नहीं है। It's a subjective listening, not an objective listening as such. So objective listening skill is a milestone in acquiring things, knowledge, gaining knowledge and becoming a wonderful person and personality as such. अगर आपके पास कौन बात कर रहा है, you know, क्यों बात कर रहा है, दोनों बातें छोड़ दो। What is said और what is being said is importantly to be understood. क्या कहा जा रहा है इसकी तरफ हमारा ध्यान रहना चाहिए। मैं पहले ही बता चुका हूँ कि ये जो पेपर है आपकी, ये पेपर बहुत ही ऑब्जेक्टिव टाइप की पेपर है, बहुत ही लॉजिकल पेपर है। आइडियलाइज फॉर्म में इसको, इस पेपर का डिजाइन होता है कि what is the idealize form of communication, effective communication, इस तरीके से इसको देखा जाता है। मीन्स हम ये भी देखते हैं कि the principle of courtesy, courtesy actually is a word that has come from english literature. Courtesy means a beloved courts the lover और the lover courts the beloved as such. तो courtesy can be taken here as the helpful and friendly attitude towards others. In this regard, courtesy of manners plays dominating role in, means important, prominent role मैं इसे कहूँगा, not dominating role. It's a very, it plays a very important role in the world of communication as such. Let us move, थोड़ा आगे बढ़ते हैं, देखते हैं the principle of politeness. Participants must be cooperative to each other while communicating. ये सारी जो बातें the if principles of effective communication हमने हमने देखी है, ये लैंग्वेज के बहुत ही ऊंचे स्तर की बातें हैं। इस ऊंचे स्तर को हम कहेंगे maxims maxims of politeness कहते हैं या फिर इसे कोऑपरेटिव प्रिंसिपल कहते हैं, नो कोऑपरेटिव प्रिंसिपल्स। नो तो ये बहुत ही मीन्स लैंग्वेज की प्रैग्मेटिक्स इस ब्रांच का एक बहुत ही बड़ा वाला जो हिस्सा है, बहुत ही इम्पोर्टेंट एंड एडवांस लेवल पर चलने वाले कम्युनिकेशन का जो हिस्सा है उसका जिक्र हम यहाँ पर देख रहे हैं। आगे मीन्स कल हम आखिरी जो हिस्सा है हमारा देखेंगे, that is that will be the barriers of communication. किस कम्युनिकेशन को इफेक्टिव कम्युनिकेशन कहा जाता है एक, या इनमें से कौन सी बात we can call it the barrier of communication, effective communication कहा जाता है। ये दो बातें हमें ज़रूर एग्जाम में पूछी जाती हैं। इसलिए पूछी जाती है कि क्या जो एग्जाम में बैठा हुआ कैंडिडेट है, जो नेट सेट की एग्जाम पास होकर आगे बढ़ने वाला है, उसको कम्युनिकेशन ये सबसे इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट के बारे में, टॉपिक के बारे में सही तरीके से पता है कि नहीं पता है। क्योंकि कम्युनिकेशन को दो हिस्से में देखा जाता है, आइदर इन इफेक्टिव कम्युनिकेशन और मिस कम्युनिकेशन। तो मीन्स पेपर सेटर इस बात का पूरा ख्याल रखता है कि जब uh, मैं कम्युनिकेशन पर पेपर बना रहा हूँ तो I must make one or two questions on the effective communication और the barriers to effective communication as such. तो ज़रूर आप इन बातों की तरफ बहुत ही ज़्यादा सीरियसली सिंसियरली देखें और अगर वीडियो अच्छा लगता है तो ज़रूर इसे लाइक करें, कमेंट बॉक्स में लिखें कि आप और क्या इसके ताल्लुक से सीखना चाहते हो, कोई आपकी सजेशंस होगी, एडवाइस होगी, डिमांड्स होगी regarding this paper one NET SET की एग्ज़ाम को लेकर, तो ज़रूर बताएं। चैनल को शेयर करें अपने दोस्तों में, जो भी पढ़ाई कर रहे हैं उन तक आप इस चैनल को पहुंचाएं, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि आपको सबसे पहले इस इन नए आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलते रहे। Thank you very much.